देखिए, मैं तो एक बात कहूंगा, मैं फिर अपनी उस बात को शासन के समक्ष रखूंगा पूरी दृढ़ता से। सिविल सोसाइटी को सक्रिय होना चाहिए, नेतृत्व करना चाहिए, जिसमें धर्म, धार्मिक गुरुओं का भी बहुत बड़ा रोल है, हम लोगों का रोल है, सामान्य जन का रोल है। लेकिन मैं इस संकट काल में यह जिम्मेदारी शासन की ही लगाऊंगा।
जी।
शासन को इस दायित्व से मुक्त नहीं कर सकता, चाहे वो कुछ भी तर्क दे। इस ढंग के जो वीडियोस हैं जो हिंदुस्तान के मन में जहर भरना चाहते हैं, इनका सत्यापन हर वीडियो का ऐसे 24 घंटे के अंदर शासन करके जनता को सूचित करे। ये कोरोना से ज्यादा खतरनाक है।
बिल्कुल।
एक हॉट स्पॉट जितना नुकसान नहीं करेगा उससे लाख गुना ज्यादा तो एक वीडियो कर जाता है। ये तमाशा किसने किया, कैसे हो गया देश में? इसका खंडन amitabh agnihotri करेंगे, कुछ भरोसा करेंगे, कुछ नहीं करेंगे। अजय करेंगे, कुछ भरोसा करेंगे, कुछ नहीं करेंगे। मौलाना साहब कहेंगे, कुछ मानेंगे, नहीं मानेंगे। स्वामी जी कहेंगे, कुछ मानेंगे, नहीं मानेंगे। भाजपा कहेगी, वो कहेंगे भाजपा झूठ बोल रही, कांग्रेसी कहेंगे तो वो कहेंगे कांग्रेस झूठ बोल रहा। लेकिन जब सरकार कहेगी, शासन कहेगा, तो सब मानेंगे। इसलिए इस ढंग के वीडियोस को कृपा करके 24 घंटे में या तो स्वीकार कर हो करवाइए देश को, या उनका खंडन हो जाए। और जिस भी जो फर्स्ट एंड हो इसका, जहां से ये जनरेट हुआ हो, मैं इतना टेक्निकल जानकार नहीं, साइबर एक्सपर्ट्स की टीम लगाए, 10 20 50 लोगों को रासुका लगा के जब आप भेज देंगे ये वीडियोबाजी करने में, तो मैं ऐसे बहादुर लोगों का कलेजा भी जानता हूं, वीडियो वीडियो बनाना सब भूल जाएंगे। जरा जलूस ठीक से निकाल दीजिए एक बार, फिर कोई वीडियो नहीं बनाएगा। गुपचुप गुपचुप नहीं, थोड़ा जलूस निकले, थोड़ा सार्वजनिक अभिनंदन हो जाए वीडियो बनाने वालों का, जो थूक वाले वीडियो बना रहे हैं, मूत्र वाले वीडियो बना रहे हैं। हम लोगों ने तो वायरल चेक कराए टीवी के स्तर पर चलाए हैं, एक कार्यक्रम ही हम देते हैं वायरल चेक, और हम क्या सारे चैनल देते हैं, दिन भर खंडन करते हैं, फिर भी स्वामी जी के दिमाग में है वीडियो कि नहीं है? है भाजपा के दो परम प्रतापी विधायकों के दिमाग में वो वीडियो पैबस्त है कि नहीं है?
बिल्कुल।
वो amitabh agnihotri का खंडन कहां मान रहे? अरे भाई मेरा खंडन नहीं मान रहे तो गृह विभाग का खंडन कराओ, और फिर भी नहीं माने तो राजदंड, फिर लाठी पूजन करिए। पहले हम लोग जब पढ़ने जाते थे तो पाटी पूजन होता था, पट्टी का पूजन होता था, महाराज जी को तो याद ही होगा, चक्रपाणि जी को, वो एक संस्कार था। अब लाठी पूजन कर दीजिए कोरोना काल में, क्या बुराई है?
और एक बात नवीन जी से कहूंगा, यानी भाजपा से कहूंगा
जी,
विधायक होना इतनी बड़ी चीज नहीं। ये गलतफहमी होती है कि आप शासन, अगर सत्तारूढ़ पक्ष के विधायक हैं तो आप खुद शासन हैं। हिंदुस्तान में खुद शासन तो कोई नहीं हो सकता। और सारे राजनेताओं के ज्ञानवर्धन के लिए एक बात बता दूं, आशीष बैठे हैं, अजय जी हैं, नवीन हैं, भारत में शासन मालूम किसका कहा जाता है? रूल ऑफ लॉ लिखा जाता है। शासन केवल कानून का होता है ना। फिर विधायक क्या लाए? ये जो लठैती कर रहे हैं, इनके खिलाफ तो वारंट इशू कराइए भाई, जांच पार्टी करे। लेकिन आपने लोक व्यवस्था को बिगाड़ने का काम किया, जमा करिए इनको। और वैसे ही वैसे वीडियो बनाने वालों को भी जमा करिए भाई।
बिल्कुल।
मैंने ऐसे ऐसे पातकी लोग देखे चक्रपाणी जी, ऐसे ऐसे पातकी लोग। आप तो संत हो, आप अंदाज नहीं लगा सकते दुनिया पहुंच कहां गई महाराज। संत तो बहुत जल्दी भावुक हो जाते हैं। हिंदू हिंदू के खिलाफ का वीडियो बना के डाल देता है क्या कि बवाल हो, मुसलमान मुसलमान के खिलाफ का वीडियो बना के डाल देता है ताकि बवाल हो, मार हो, लठ चले, आग लगे। पता है आपको, कुछ पेड़ भी होते हैं जिनको भुगतान किया जाता है। स्वामी जी, इन पर रोक लगनी चाहिए। वैक्सीन छह महीने बाद आ जाए कोई दिक्कत नहीं, छह महीने डिस्टेंसिंग कर लेंगे, लेकिन इसकी वैक्सीन तो लठ होना चाहिए शासन का, जिसको हम लोग राजधर्म राजदंड बोलते हैं
जी,
उसके बिना काम नहीं चलेगा। और एक अंतिम बात कहूंगा अपने देश से, प्रदेश से, ये सोशल डिस्टेंसिंग शब्द सरकार ने दे दिया, डॉक्टर्स ने, ये भारत के मिजाज का शब्द ही नहीं है। What do you mean by social distancing? What nonsense? दैहिक दूरी की बात है,
बिल्कुल।
सोशल डिस्टेंसिंग नहीं होनी, हमको नहीं करनी स्वप्न में भी। समाज में डिस्टेंसिंग क्यों करेंगे? नहीं, सामाजिक दूरी नहीं, देह की दूरी रखनी है हमको और आशीष को, हमको और महाराज जी को, हमको और नवीन को, हमको और अजय को, हमको और पंकज को। दो गज दूरी बहुत जरूरी, मोदी जी कहते हैं।
बिल्कुल।
हम समाज से तो और जुड़े, सोसाइटी से और ज्यादा जुड़े, दिल से जुड़े, मन से जुड़े, तन तन से मत जुड़िए, बाकी धन से जुड़िए, मन से जुड़िए, कर्म से जुड़िए, प्रेरणा से जुड़िए, भाव से जुड़िए, भावना से जुड़िए। ये वक्त वो है।
जी।
ये शब्द ने भी कुछ गड़बड़ पैदा किया है। ये बांटने का वक्त नहीं, ये जोड़ने का वक्त है।
धन्यवाद।